क्या आप इंग्लिश फ्लुएंटली बोल सकते हो? दोस्तों, जैसे ही आपसे कोई ये सवाल करता है, आपका दिल ज़ोर ज़ोर से धक धक करने लगता है है ना? फिर इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आपको मिलवाऊं एक ऐसे Spoken English लर्नर से जिसने इंग्लिश सीखी भी है और अपने कॉन्फिडेंस को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव किया है। एंड I am sure उनकी जर्नी सुनने के बाद आप ज़रूर इंस्पायर होंगे। तो without further ado let's meet Yachna. Hello Yachna, कैसे हो आप?
मैं ठीक हूँ मैम, आप कैसे हो?
मैं भी ठीक हूँ। तो याचना, अपने बारे में कुछ बताइए, आप कहाँ से हो, आपने कहाँ से पढ़ाई की है, कॉलेज कहाँ से रहा आपका और आपके फैमिली में कौन कौन है?
Yes ma'am, ma'am I hail from Gopalganj Bihar, but I currently live in Delhi and मेरी स्कूलिंग टाइम भी मैम बिहार से ही रही है। मैंने टेन प्लस टू बिहार से ही करा है एंड uh, वो हिंदी मीडियम से ही रहा है। एंड देन उसके बाद uh, मैंने दिल्ली से M S C M L T करी है। एंड मेरे फैमिली में फाइव मेम्बर्स हैं, mom dad and my two brothers and मैं।
तो याचना, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि आपको कब रियलाइज़ हुआ कि you know अब हमें Spoken English सीखने की ज़रूरत है या इंग्लिश पूरी तरह से सीखने की ज़रूरत है?
यस मैम, मैं ऑफकोर्स बताना चाहूँगी जो मेरी जर्नी रही है। मैम uh, मेरी स्कूलिंग टाइम जैसे मैंने बताया कि मेरी हिंदी मीडियम से रही है, तो मेरे को काफ़ी चीज़ें फेस करनी पड़ी है। बट uh, uh, जब मैं फर्स्ट टाइम इंटरव्यू देने गई थी एक्चुअली, तो मेरे साथ ऐसे था कि मैंने रिटर्न तो क्लियर कर लिया था, बट जब मैं गई सीनियर्स के सामने, जब मेरी इंटरव्यू थी तो मैं चीज़ें अंडरस्टैंड कर पा रही थी, बट मेरे साथ प्रॉब्लम ये थी कि मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ। देन मेरे को वहाँ से सबसे बड़ी लाइफ की पहली रिजेक्शन मिली थी। देन उसके बाद आने के बाद से मैंने ये डिसाइड किया कि मेरे को इंग्लिश सीखनी पड़ेगी, देन मुझे एक अच्छा मेंटोर चाहिए जिसकी वजह से मेरे को ये जो रिजेक्शन मिली है मेरे को आगे ये चीज़ें फेस ना करनी पड़े।
राइट right. तो दोस्तों, you know मैंने ये सवाल याचना से इसीलिए पूछा क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि हमें रियलाइज़ ही नहीं होता कि हमें इंग्लिश सीखना है। हमें लगता है कि हम थोड़ी बहुत इंग्लिश बोल लेते हैं तो इससे हमारा काम चल जाएगा, बट क्यों इंग्लिश की ज़रूरत है, क्यों इंग्लिश प्रोसेस या गाइडेंस वाइज हमें सीखने की ज़रूरत है, ये रियलाइज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो I am sure आप में से भी कई सारे ऐसे लोग होंगे जिनको अभी तक रियलाइज़ ही नहीं हुआ इंग्लिश कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, और अगर रियलाइज़ हो गया है तो कमेंट्स में लिखकर बता दो। तो याचना, आफ्टर दैट इंटरव्यू वाला इंसिडेंट आपको रियलाइज़ हुआ कि अब मुझे इंग्लिश सीखना चाहिए, राइट? तो अब आप मुझे ये बताइए कि आपने कौन-कौन से मेथड्स यूज़ किए या कौन-कौन से टूल्स यूज़ किए इंग्लिश सीखने के लिए?
यस मैम, आफ्टर इंटरव्यू जब मैं आई तो मेरे साथ प्रॉब्लम ये थी मैम कि uh, मेरे को एक तो मेरे दिमाग में था कि वो चीज़ें मेरे लिए बहुत बड़ी है, जहाँ पे मैं जाना चाह रही हूँ मैं नहीं जा पाई।
देन मैंने सुना था कि यूट्यूब वगैरह पे बहुत सारे आजकल चैनल्स वगैरह हैं, देन वो बताते हैं कि न्यूज़पेपर पढ़ लो एंड यूट्यूब पे देख के आप इंग्लिश सीख जाओ। मैंने बहुत ट्राई करा और मैंने काफ़ी टाइम भी वेस्ट करा, बट मेरे को उससे कुछ बेनिफिट मिला नहीं। मेरे साथ ये था कि मैं यूट्यूब पे देख तो रही हूँ, वो चीज़ें बता तो रहे हैं, बट एक जो होता है ना कि चीज़ें बता रहे हैं, अगला अंडरस्टैंड कर पा रहे नहीं, या फिर मेरे जो क्वेश्चन है, मेरी जो क्वेरी है, वो वो चीज़ें तो सॉल्व नहीं हो पाती ना यूट्यूब पे देख के या फिर इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ लेने से। तो मैंने अप्लाई, मैंने कोशिश तो करा था बहुत बार एंड मैंने क्लासेस भी ज्वाइन करी एक दो, बट मेरे को कोई बेनिफिट मिली नहीं एक्चुअली।
तो जैसा आपने देखा, Yachna ने बताया कि यूट्यूब का सहारा लिया उन्होंने, उन्होंने न्यूज़पेपर पढ़ के इंग्लिश इम्प्रूव करने की कोशिश की, लेकिन उतना फ़ायदा नहीं मिला। तो हम में से भी कई सारे लोग ये सोचते हैं कि यूट्यूब पे फ्री वीडियोस देख लो या फिर अगर हम रीडिंग कर लेंगे, ज़ोर ज़ोर से बोल के पढ़ लेंगे तो इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगी। नो डाउट वो एक टूल है, वो एक टेक्निक है जो थोड़े से लेवल को अप कर सकती है, बट एक राइट गाइडेंस कितनी ज़रूरी है वो हम देखते हैं Yachna के एक्सपीरियंस से। तो Yachna, why Awal sir spoken English course? आपने अवल सर का ही Spoken English Course क्यों चुना अपने इंग्लिश स्पीकिंग जर्नी के लिए?
यस मैम, मैं डेफिनेटली मैं ये बताना चाहूँगी लोगों को कि जो सर की क्लासेस में जो वीडियोज़ वगैरह हैं या फिर लाइव क्लासेस मेंटोर की तरफ से जो मिलते हैं, तो हमें उससे काफ़ी हेल्प मिलता है। देन हम जब क्लासेस करते हैं तो आ, हमारी जो भी प्रॉब्लम होती है, जो भी क्वेरी होती है, डेफिनेटली हमारे मेंटोर तो वो हेल्प करते हैं हमारी, बट आफ्टर दैट क्लासेस के बाद जो चीज़ें हमारी डाउट्स है या फिर जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, तो वीडियोज़ में काफ़ी चीज़ें क्लियर होती हैं। तो मेरे को सबसे अच्छी चीज़ वो लगी कि हमारे पास अगर वीडियो है तो हम जब भी फ्री हो रहे हैं हम देख सकते हैं, अपनी चीज़ें क्लियर कर सकते हैं, हमारे पास जो भी डाउट्स हैं। तो मेरे को सबसे अच्छी वो चीज़ें लगी। एंड देन उसके बाद यूट्यूब पे भी सर हैं या फिर आपकी भी जो वीडियोज़ आती हैं वो काफ़ी हेल्पफुल होती हैं मैम। तो आफ्टर दैट जब भी हम फ्री हो या फिर हमें जब भी कुछ प्रॉब्लम हो तो हम उससे हेल्प ले सकते हैं। तो हमें इस वजह से काफ़ी मतलब मेरे को अच्छा लगा कि मैं ज्वाइन करूँ। एंड मैम जो सर का तरीका है जो बेसिक से और एडवांस लेवल तक, तो वो चीज़ें काफ़ी हेल्पफुल है। सो, मेरे को अच्छा लगा इसलिए मैंने ज्वाइन करा।
तो Yachna, आई एम श्योर कि आपकी जो जर्नी रही होगी Spoken English की वो इतनी आसान तो नहीं रही होगी, कुछ ना कुछ डिफ़िकल्टीज तो आई होंगी। तो आप क्या एक या दो इंसिडेंट कोई ऐसे शेयर कर सकते हो जहाँ पे आपको लगा कि यार इंग्लिश की वजह से यहाँ पे मैं मात खा गई, ऐसी कोई जर्नी?
यस मैम, बिल्कुल मैं ये चीज़ें शेयर करना चाहूँगी बिकॉज हमें जो भी देख रहे हैं हमसे ये चीज़ें सीखने को मिले कि होता क्या है मेरे साथ ना बहुत बार ऐसी चीज़ें हुई है मैम, एक दो नहीं बहुत सारी चीज़ें एक्चुअली, क्योंकि जब ऑफिस टाइम में भी हो या फिर कॉलेज में भी जब कोई पार्टीज़ वगैरह होती थी या फिर जहाँ पे हमें किसी और के बारे में बताना हो, तो जैसे सीनियर्स वगैरह होते थे तो उनका तो वही था कि वो अगर आप स्टेज पे जा रहे हो तो वो इंग्लिश में ही टॉक करते हैं, वो अगले के बारे में अगर बताएंगे तो इंग्लिश में ही बताएंगे। तो मेरे साथ ऐसा होता था ना कि कॉलेज में कभी पार्टी हो, ऑफिस में कुछ हो, तो मैं ना मैं छुट्टी कर जाती थी बिकॉज मेरे को पता था कि मैं नहीं बोल पाऊँगी एक्चुअली।
और देन नेक्स्ट डे मेरे साथ ऐसा होता था कि सब सबको पता होता था कि एक्चुअली ये क्यों इसने छुट्टी किया, तो वो मेरे लिए ना बहुत एम्बेरस वाला लेवल होता था एक्चुअली कि मैं मतलब मैंने छुट्टी करा, मुझे पता है ये चीज़ें सबको पता है कि मैं नहीं बोल पाऊँगी, नहीं अंडरस्टैंड कर पाऊँगी। तो वो चीज़ें मेरे लिए काफ़ी एम्बेरस वाली रही है कि मैं किसी को बोल नहीं पाती थी, चीज़ें समझ नहीं पाती थी। तो मेरे साथ मैंने ऐसे इंसिडेंट्स तो मैंने बहुत फेस करे हैं मैम कि जहाँ पे मैं बोल नहीं पा रही हूँ, समझ नहीं पा रही हूँ, वहाँ से मेरे को हट जाना पड़ता था कि मैं नहीं कर पाऊँगी।
तो ये एक और रीज़न था Spoken English Course ज्वाइन करने का।
ऑफ कोर्स मैम, कि अगर आपके कलीग हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, उनके बीच से अगर आप कहीं पे कोई टॉक कर रहे हैं, आप नहीं अंडरस्टैंड कर पा रहे हो और देन अचानक से आप उठ के वहाँ से चले जाओ, तो वो बहुत ही एम्बेरस वाला लेवल होता है, सबको ये पता होता है। एंड आजकल के टाइम पे मैम तो मैंने बहुत देखे हैं कि जिसको लैंग्वेज नहीं आ रही है, इंग्लिश नहीं आ रही है, तो सब कुछ आने के बाद भी उसे नीचे ही देखा जाता है कि नहीं आ रही है तो चलो ठीक है, ये तो ऐसे ही है। तो वो चीज़ें मैंने काफ़ी फेस करे हैं।
तो दोस्तों, Yachna ने इतने स्ट्रांगली अपने स्ट्रगल्स, अपने डिफ़िकल्टीज़ के बारे में बताया है। आप में से कई सारे लोगों ने इस सिचुएशन को फेस किया होगा जहाँ पे इंग्लिश ना आने की वजह से आपको एम्बेरसमेंट हुई होगी या कहीं ना कहीं थोड़ी सी हेजिटेशन हुई होगी। Yachna, अब इंग्लिश इंग्लिश बहुत हो गया, थोड़ा सा ऑडियंस को एंटरटेन करते हैं, एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं। Are you ready?
Yes
Alright. So Yachna, मुझे जैसा पता चला है आपको गाना गाने का बहुत शौक है, आप बॉलीवुड मूवीज़ बहुत देखते हो, तो उसी से जुड़ी एक एक्टिविटी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। मैं आपसे पूछूंगी कुछ बॉलीवुड डायलॉग्स और आपको उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, ठीक है?
okay ma'am.
तो पहला जो डायलॉग है वो मेरी फेवरेट मूवी एंड मेरे फेवरेट एक्टर शाहरुख का है। तो पूछती हूँ आपसे, जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी।
जा सिमरन, जा जी ले अपनी जिंदगी।
इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे?
Go Simran go, live your life.
Great. दोस्तों, अगर आपको इसका कोई दूसरा और मज़ेदार ट्रांसलेशन आता है तो मुझे कमेंट्स में लिखकर बताओ। Moving on to the second dialogue, ये भी मेरे फेवरेट एक्टर शाहरुख का है। तुसी जा रहे हो, तुसी ना जाओ।
तुसी जा रहे हो, तुसी ना जाओ।
Are you going, please don't go.
Correct. Okay, आखिरी बॉलीवुड डायलॉग, ये आई एम श्योर बहुत सारे लोगों की फेवरेट मूवी होगी। This is from Munna Bhai MBBS. Tension लेने का नहीं, सिर्फ देने का।
Don't take tension, only give the tension.
Correct, मैं तो इस चीज़ में बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ। Coming back to our next question. So Yachna, आप अभी हमारे Spoken English यूज़र हो, आप लाइव सेशंस लेते हो हमारे मेंटोर के साथ, तो आप क्या मुझे बता सकते हो कि लाइव सेशंस में जो आप रोज़ाना क्लासेस लेते हो उसमें आपको सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है और आपको क्या लगता है कि इस चीज़ की वजह से मैं इम्प्रूव कर रही हूँ?
Uh, मेरे साथ मतलब स्टार्टिंग में ऐसे था मैम ना कि uh, मैं किसी को किसी से बात नहीं कर पाना, किसी कोई अगर मेरा टीचर भी होता था ना तो मेरे को बहुत ज़्यादा एजिटेशन होता था बात करने में। एंड देन uh, जो मेरी मेंटोर हैं, मैं चाहूँगी उनका नाम लेना, अंजलि मैम, देन वो मेरे को मतलब हर टाइम पे बहुत ज़्यादा चीज़ें बताने के अलावा मोटिवेट भी करती हैं।
हम्म।
तो एक सबसे अच्छी चीज़ ये है क्योंकि मैंने ना अपने क्लासेस वगैरह में भी देखे हैं कि टीचर आते हैं, चीज़ें बताएंगे रटी रटाई, फिर वो चले जाते हैं। देन मेरे मैम के साथ ऐसा नहीं है, क्योंकि वो चीज़ें मेरे को बताती है एंड आफ्टर देन टाइम होने के बाद भी वो मेरे को मोटिवेट करके ही जाती हैं कि ऐसा ऐसे नहीं होता, ये नहीं होता। एंड देन सबसे अच्छी चीज़ ये है मैम कि अगर मेरे को कहीं भी प्रॉब्लम हो रही है तो मैम को मैं कभी भी मैसेज करूँ, कॉल करूँ, मैम एनी टाइम अवेलेबल होती हैं। तो मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है कि मैम मेरे को चीज़ें समझ पा रही है, मेरी प्रॉब्लम अंडरस्टैंड कर पा रही हैं, मेरे को बिना बताए वो चीज़ें समझती है कि हाँ इसको कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पे करेक्ट करना है। तो मेरे लिए काफ़ी अच्छी जर्नी रही है मैम के साथ। एंड मैम लाइव सेशन के बारे में अगर मैं बोलना चाहूँ तो मेरी वहाँ पे कॉन्फिडेंस बूस्ट हुई है काफ़ी। मैं अब मेरे को अब अगर किसी से बात करना होता है तो मुझे एजिटेशन नहीं होता, एटलीस्ट मैं चीज़ें अंडरस्टैंड कर पाती हूँ, मेरे को रुकना नहीं पड़ता है। एंड वो कैब वगैरह जो मैम बताती है उससे काफ़ी हेल्प मिलता है कि मैं अगले को समझ पाऊँ या फिर मैं अपनी बातें रख पाऊँ। तो यस, मेरे को काफ़ी मेरी स्किल डेवलप हुई है एंड मेरा कॉन्फिडेंस बहुत ही बूस्ट हुआ है मैम। और मेरे को ये चीज़ें फील भी होता है, अगर मैं कहीं पे जा रही हूँ या फिर मैं किसी को फेस कर रही हूँ तो मेरे को खुद में फ़ील होता है कि मैं ये चीज़ें कर पा रही हूँ, क्योंकि मेरे लिए जो अनबिलीवेबल था वो मैं अब कर पा रही हूँ।
ठीक है Yachna, मैंने सुना है आप एक अच्छी सिंगर भी हो, तो क्या आप ऑडियंस के लिए एक छोटा सा गाना प्रेजेंट करोगी?
मैम मैं पहले क्लियर करना चाहूँगी, मैं अच्छी तो नहीं हूँ <laughs> बस मैं गा सकती हूँ बस।
चलो एक गाना गा लो।
क्या तो आए कुछ, एक तो कैमरे के सामने ऐसे भी नहीं आता।
अरे आप मुझे देख के गाओ, मुझे देख के कोई गाना याद आ रहा है गा दो, आई वोंट माइंड।
बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने की नहीं लाना, तुम ही आना। आगे नहीं याद आ रहा है, डर लग रहा है।
मतलब इसके बाद मैं क्या गाऊं? मैं ये सोच रही हूँ आपके गाने के बाद मैं क्या गाऊं? यार मैं नहीं गाती, मेरे को रिजेक्शन की वजह से मैं नहीं गाती। मेरे गली में गली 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 में मेरे शूटरों का खास तेरे गली में, अब पूरे शहर की आवाज़ मेरे गली में मचती है खली बली, चलता मैं जबी जबी सिर्फ बड़ी बड़ी। मैं रैप कर सकती हूँ ब्रो। तीन महीने का कोर्स था हमारा, आपने तीन महीने कोर्स पूरा किया, उसके बाद भी आपने एक्सटेंशन लिया कोर्स का।
यस
तो लाइक मैं जानना चाहती हूँ कि आपने एक्सटेंड क्यों करवाया कोर्स को? लाइक आपने तो तीन महीने में सीख ली थी इंग्लिश, फिर?
तो अ, बिल्कुल मैम मैं बताना चाहूँगी। एक्चुअली मेरे को ये तो था कि मेरी प्रैक्टिस भी ना रुके, क्योंकि ऐसा होता है ना कि बीच में अगर क्लास स्किप स्किप कर दो तो फिर वो प्रॉब्लम्स आने लगती है देन, क्योंकि हमारे इन्वायरमेंट पे ऐसा नहीं है कि आप पूरे टाइम इंग्लिश में बात कर पाओ।
हम्म।
और देन मेरा आज सबसे बड़ी रीज़न ये था कि मेरे को मैम से, मतलब कि मैं मैम से ही मुझे क्लासेस करनी थी, बिकॉज़ मुझे पर्सनली अंजलि मैम बहुत पसंद है। एंड uh, मैं आपको एक पर्सनल चीज़ें मैं बताना चाहूँगी। जब मैंने एक्सटेंशन लिया था ना, तो मेरे पास सीरियसली मेरे पास पैसे नहीं थे कि मैं एक्सटेंशन के लिए मैं पे कर पाऊँ, बट मैंने कहीं से भी पैसे इकट्ठे करके और मैंने एक्सटेंशन लिया। देन मेरा जब मैं मुझे कॉल आया ना सर की क्लासेस की तरफ से कि आपको ये टीचर चेंज करने हैं, मैंने बोला नहीं, मैंने तो पैसे मैम के लिए लगाए हैं, तो मुझे मैम से ही पढ़ना है। तो मुझे अंजलि मैम से ही पढ़ना था, देन आगे की चीज़ें मुझे उनके साथ ही कंटिन्यू करनी थी।
दोस्तों, Yachna ने एक बहुत अच्छी बात कही, दैट इज़ प्रैक्टिस। जब भी हम Spoken English सीखने की जर्नी में होते हैं और हमारी प्रैक्टिस रुक जाती है तो वापस से शुरू करना बहुत डिफिकल्ट होता है। इसीलिए मैं भी हमेशा स्टूडेंट्स को यही सजेस्ट करती हूँ कि इंग्लिश जब आप सीख रहे हो, जब आप इंग्लिश स्पीकिंग की जर्नी में हो, तो बीच में ब्रेक मत लो। ऑलराइट Yachna, आज का हमारा आखिरी सवाल, आप उन स्टूडेंट्स को क्या एडवाइस देना चाहते हो जिन्होंने या तो अभी तक अपने Spoken English की जर्नी शुरू नहीं की है, उन्हें रियलाइज़ ही नहीं हुआ है कि हमें इंग्लिश सीखना चाहिए, या फिर जो अपनी जर्नी स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं?
तो मैम मैं ये बताना चाहूँगी बिल्कुल कि जो प्रैक्टिस होती है ना, प्रैक्टिस से ही एक्चुअली आपके मेंटोर हो या फिर किसी भी क्लासेस में जाओ, कोचिंग में जाओ, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, फ्लो में नहीं आओगे, आप उस चीज़ पे टाइम नहीं दोगे तो बिल्कुल नहीं आएगा। या फिर वो स्किल डेवलप हो या फिर किसी भी क्लासेस में जाओ, कहीं भी जाओ। तो मैं अब ये बिल्कुल बताना चाहूँगी कि जो यहाँ पे है क्लासेस में जो हमें एक्टिविटीज़ मिलती है, जो मैम हमें कराती हैं, वन टू वन बातें करते हैं, या फिर बहुत बार ऐसा होता है कि मतलब मेरी पर्सनल मैम जो है मेरे से वो हमेशा ये पूछते हैं कल कौन से सीरियल देखा था, उसे इंग्लिश में बताओ, उसकी स्टोरीज़ बताओ, उसमें क्या था क्या नहीं, एक्ट्रेस क्या थे, उनके बारे में बताओ, चीज़ें बताओ। तो मेरे को उससे काफ़ी हेल्प मिलता है कि मैं शेयर कर पाती हूँ जो चीज़ें मैं जान रही हूँ उसे इंग्लिश में शेयर कर पाती हूँ, तो मेरे को काफ़ी हेल्प मिला उन चीज़ों से। एंड देन मैम मैं सबको ये बताना चाहूँगी, जो भी है, जो भी हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, कि अगर आपने स्टार्टिंग करी है इंग्लिश के लिए, आपको अपनी स्किल डेवलप करनी है, तो प्लीज़ आप बीच में बिल्कुल ना रोकें, आप प्रैक्टिस करते रहें एंड आप ये डिसाइड करें कि आपके पास एक अच्छा मेंटर हो, जैसे मेरे पास है, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। आप कहीं अटक रहे हो, कहीं रुक रहे हो, तो बिल्कुल आ, आपको पहले एटलीस्ट स्टार्ट करना पड़ेगा। देन आप स्टार्ट कर रहे हो, अगर आप उस पर टाइम दे रहे हो तो आप बिल्कुल वो देते रहो। प्रैक्टिस के बाद ही आपको रिजल्ट मिलेगा। आप किसी भी चीज़ पे अगर टाइम दोगे तो ही आपको आपके बेनिफिट्स दिखेंगे। एंड देन मैं आप सभी को ये चीज़ें बताना चाहूँगी कि बहुत बार ऐसे होता है कि हम क्लासेस तो ज्वाइन कर लेते हैं, बट हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ें रहती है कि मेरे से नहीं हो पा रहा है, हम नहीं कर पाए। ऐसा नहीं होता है, आप कर सकते हो, जैसे मैंने किया है आप बिल्कुल कर सकते हो। बेसिकली आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास एक अच्छा मेंटोर हो, एक अच्छी क्लासेज हो, देन सब कुछ पॉसिबल है, कर सकते हो आप भी।